हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Borshi gadning plants में। तो फ्रेंड, आप सब तो जानते ही हैं कि गर्मियों के मौसम में कोई भी पौधे फूल नहीं देते और सभी पौधे जल जाते हैं, लेकिन सूरजमुखी एक ऐसा पौधा है जो कि गर्मियों के मौसम में बहुत ही ज़्यादा फूल देता है और इसका फूल दोस्तों बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होता है। और अपनी सुंदरता और खूबसूरती के साथ साथ दोस्तों इसके जो फूल हैं वो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं कि सूरजमुखी के फूल से क्या-क्या हो सकता है, क्या-क्या प्रोडक्ट बनाए जाते हैं, इसकी क्या-क्या फ़ायदा है, विशेषताएं हैं। दोस्तों वीडियो में बने रहिए हमारे साथ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो फ्रेंड चलिए बात कर लेते हैं सूरजमुखी की फूल की। तो दोस्तों सूरजमुखी गर्मियों में खिलने वाला एक पौधा है। आजकल हाइब्रिड के वजह से ये जो पौधे हैं ये बहुत छोटे हाइट में ही फूल देते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये उसका हाइब्रिड वाला पौधा है जो कि काफ़ी बड़ा होता है, लेकिन उसका ये हाइब्रिड वाला पौधा है। दोस्तों आपको बता दें कि सूरजमुखी के फूल से इसका ऑयल बनता है, जो कि आपने मार्केट में देखा होगा, sunflower ऑयल करके काम आता है। और सूरजमुखी के फूल में बहुत ही ज़्यादा औषधीय गुण भी होते हैं। अगर आप सूरजमुखी की खेती करना चाहते हैं, आप इसकी खेती करके भी बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं दोस्तों। तो आपको बता दें कि सूरजमुखी का जो ये फूल होता है ये बहुत ही ज़्यादा गुणवत्ता से भरा होता है। इसके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे होते हैं दोस्तों। इसके जो बीज आते हैं उसको निचोड़ के जो ऑयल निकलता है दोस्तों वो काफ़ी महंगा मिलता है। तो अगर आप भी sunflower की खेती करना चाहते हैं तो ये हाइब्रिड वाला sunflower ज़रूर लगाए दोस्तों, क्योंकि ये हाइब्रिड वाला जो sunflower है ये छोटे हाइट में ही बहुत ही ज़्यादा फूल देते हैं। आपको बहुत ही ज़्यादा इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। ये पौधे को लगाते समय बस एक विशेष बात का ध्यान रखें दोस्तों कि इसको जो भी मिट्टी में लगाएं, मिट्टी थोड़ी भुरभुरी रहे और थोड़ा सा गोबर खाद ज़रूर छींट लें दोस्तों। और आपको बता दें कि जब भी आप sunflower लगाएं तो हाइब्रिड वाला sunflower ही लगाएं दोस्तों, क्योंकि हाइब्रिड वाला sunflower की हाइट ज़्यादा नहीं होती। आप फूल भी देख सकते हैं दोस्तों, इसके जो फूल है वो बहुत ही ज़्यादा बड़े होते हैं। तो अगर आप sunflower की खेती करते हैं या फिर करना चाहते हैं तो ये हाइब्रिड वाले sunflower ज़रूर लगाएं दोस्तों। आप देख सकते हैं इसकी हाइट मिनिमम दो से ढाई फीट की रहती है, जो कि छोटे से हाइट में ही पूरा भरपूर फूल देता है। तो ये पौधे को डेवलप होने में कम से कम पंद्रह दिन लगता है दोस्तों। पंद्रह दिन में ये डेवलप हो जाते हैं। जब तक आप बड़े पौधे लगा के इंतज़ार करते हैं दोस्तों, इसको लगा के आप अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों।